की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty के बारे में। Nifty को समझेंगे, मंथली चार्ट देखेंगे, वीकली चार्ट देखेंगे, डे चार्ट देखेंगे और शॉर्ट टर्म का चार्ट देखेंगे 15 मिनट का कि उस पर Nifty कैसा दिख रहा है और किस तरीके का प्राइस स्ट्रक्चर बन रहा है Nifty के अंदर। साथ ही साथ Option Chain में भी समझेंगे और जानेंगे यहाँ पे कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट कौन से यहाँ पे Nifty के लिए बन रहे हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चेन डाटा पे और समझेंगे यहाँ पे Nifty का कैसा डाटा बन रहा है। तो सबसे पहले अगर हम Option Chain डाटा की बात करें तो 24 मार्च की एक्सपायरी की यहाँ पे सीरीज़ स्टार्ट होगी कल से और ये सीरीज़ सबसे छोटी है क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक हॉलीडे हो चुका है जो कि फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन का था यहाँ पे, और अब डायरेक्टली मंडे को यहाँ पे मार्केट ओपन होगा। तो मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे सिर्फ फोर ट्रेडिंग सेशन होंगे इस पर्टिकुलर सीरीज़ में। तो इसमें जो टाइम वैल्यू होगी वो तेज़ी से डिके होगी, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। तो इसमें अगर हम बात करें तो फिलहाल तो कोई ज़्यादा बड़ा डाटा नहीं है, बट अंडरस्टैंड करें तो सत्रह हज़ार की पुट पे करीब तेईस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, सत्रह तीन सौ की पुट पे करीब चौदह पॉइंट पाँच लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है, यानी फोर्टीन पॉइंट फाइव लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। और सत्रह तीन सौ की जो कॉल है वहाँ पे आप देख सकते हो करीब सेवनटीन पॉइंट फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, सत्रह पाँच सौ पे करीब नाइनटीन पॉइंट सिक्स लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। लेकिन नाइन सत्रह पाँच सौ के ऊपर अगर आप देखोगे तो कोई ज़्यादा बड़ा ओपन इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ अठारह हज़ार की कॉल पे आपको सत्ताईस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। यानी मार्केट के लिए as per the option chain के हिसाब से सत्रह पाँच सौ ही एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर Nifty ट्रेड करना स्टार्ट हुआ तो फिर हम सत्रह हज़ार नौ सौ या फिर अठारह हज़ार तक ईजिली जा सकते हैं। ये क्लियरली यहाँ पे मार्केट को समझ में आ रहा है, इसीलिए जो कॉल राइटर्स हैं वो इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर यानी सत्रह पाँच सौ से लेके सत्रह अठारह हज़ार के रेंज के में कॉल राइटिंग कम कर रहे हैं। यानी अगर लेवल यहाँ से अगर मार्केट को रिवर्स होना है तो इसी लेवल से रिवर्स होगा, अदरवाइज़ यहाँ पे मार्केट फिर थोड़ा सा ऊपर और जा सकता है, सत्रह आठ सौ और सत्रह नौ सौ तक ईजिली जा सकता है। ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली Option Chain डाटा में हमें समझ में आ रही है। बट ये होगी कब? होगी जब ही जब यहाँ पे सत्रह पाँच सौ की जो पुट है यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। यानी सत्रह पाँच सौ पे पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस बनना चाहिए, तभी यहाँ पे मार्केट ऊपर जा सकता है। ये चीज़ क्लियरली आप समझ लीजिए। अब चलते हैं चार्ट पे और चार्ट पे देखते हैं Nifty किस तरीके से चार्ट पे यहाँ पे प्राइस एक्शन बना हुआ है। तो ये मैं फाइनली यहाँ पे चार्ट पे आ गया हूँ। सबसे पहले ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ और सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे मंथली चार्ट। तो मंथली चार्ट पे आपको क्लियरली एक पिक्चर दिखाई दे रही है कि हम नीचे तक गए थे। आप देख सकते हो कि हम अराउंड पंद्रह हज़ार सात सौ तक गए, वहाँ से हम रिवर्स होके ऊपर आ गए हैं। और अगर ये देखा जाए तो यहाँ से ये एक स्टीप ट्रेंड लाइन है जो कि मंथली चार्ट पे है, यानी मंथली चार्ट पे अगर हम सत्रह पाँच सौ के ऊपर अगर क्लोज हो जाते हैं, ठीक है, सत्रह पाँच सौ, सत्रह सात सौ के आसपास क्लोज हो, हो जाते हैं, तो फिर हमारे लिए एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन हो चुका है और फिर हम ऊपर मूव कर सकते हैं। अराउंड कहाँ तक जा सकते हैं, बीस हज़ार तक जा सकते हैं। यानी ये मंथली चार्ट का जो पैटर्न है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन है जो कि अराउंड मंथली चार्ट पे Nifty अभी भी ब्रेक नहीं कर पाया है। अगर ये सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर या सत्रह सात सौ के ऊपर अगर इस मंथ में क्लोज हो जाता है तो यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये दोबारा से नया लाइफ टाइम हाई बना सकता है और ट्वेंटी थाउजेंड तक भी जा सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। बात करें वीकली चार्ट की, तो वीकली चार्ट को भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे ये वीकली चार्ट है और वीकली चार्ट पे आपको यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है समझ में आ रही होगी कि अभी जो Nifty का वीक पे जो प्राइस एक्शन था वो यहाँ पे अभी भी स्टिल नेगेटिव है। पॉजिटिव कब होगा? जब हम इस लेवल को ब्रेक करेंगे जो कि है सत्रह हज़ार आठ सौ वीकली बेसिस पे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको मंथली में सत्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग और वीकली में सत्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग, ये जो पूरा एक कंसोलिडेशन था पिछले आठ नौ महीने का, ये कंप्लीट होता हुआ दिखाई देगा और फिर हम ऊपर अराउंड उन्नीस हज़ार या बीस हज़ार तक भी जा सकते हैं। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अठारह हज़ार से लेकर सत्रह आठ सौ ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है मंथली चार्ट के लिए और वीकली चार्ट के लिए। अगर ये क्लोजिंग बेसिस पे हमें मिल गए तो फिर यहाँ पे मार्केट नया हाई लगाने के लिए, इवन उससे भी ऊपर जाने के लिए तैयार हो जाएगा Nifty. इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। यानी अगर इसको रिवर्स होना है तो ये सबसे अच्छा लेवल है जो कि रिवर्सल के लिए है। यानी अगर इसको स्टिल इस रेंज के अंदर कामकाज करना है तो यही एक सबसे अच्छा लेवल है। अब चलते हैं डे चार्ट पे, तो डे चार्ट पे देखते हैं Nifty कैसा दिख रहा है, ठीक है। ये है डे चार्ट पे और अराउंड अगर हम बात करें तो हमने 200 डे मूविंग एवरेज ब्रेक किया है और ये 50 day moving average simple moving average है जिसके आसपास हम क्लोज हुए हैं। अगर हम इसके ऊपर कंटिन्यूसली सस्टेन करने लग गए और हमने क्लोजिंग देना स्टार्ट कर दिया दो तीन दिन, तो हम फिर यहाँ पे कह सकते हैं कि ऊपर की तरफ और मूव कर सकते हैं। यानी सब कुछ यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा है फ़िलहाल हमें, लेकिन इस पॉजिटिवनेस का जो कंफर्मेशन होगा वो सबसे अच्छा कब मिलेगा, जब हम इस लेवल को पार कर देंगे। ये जो लेवल है, ठीक है, इस लेवल के ऊपर अगर हम क्लोज दिए, सत्रह आठ सौ के ऊपर हम क्लोज दिए, तो फिर हमारे लिए सब कुछ पॉजिटिव रहेगा, फिर हम नया लाइफ टाइम हाई लगा सकते हैं। ओके, और यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ तो दो इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन भी हैं जिनको आप ज़रूर फोकस में रखिएगा। ये हाई टू हाई की ट्रेंड लाइन है और ये है आपकी जो स्विंग लो बने थे थोड़े से नीचे उस केस की है।
ठीक है, जहाँ से मार्केट ने रिवर्सल दिखाया था। तो आपको अब यहाँ पे किस लेवल पे फोकस करना है, सेम इसी लेवल पे फोकस करना है 17,550 से लेके 17,700 का, कि यहाँ पे मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है। अगर यहाँ जाके ये दोबारा से रेड कैंडल बनाता है, सपोज करो ये यहाँ पे दोबारा से रेड कैंडल बनाता है जाके इस लेवल पे, तो आप वहाँ पे एक शॉर्ट कॉल ले सकते हो। 17,000 का आपका टारगेट होना चाहिए, 16,800 तक का आपका टारगेट होना चाहिए। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि फिर ये थोड़ा सा फिर नीचे आएगा और फिर ऊपर जाके ब्रेक करेगा, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन अभी तक सिर्फ दो बार टेस्ट हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो सकता है अगर यहाँ पे भी ये एक बार टेस्ट हो चुकी है तो हो सकता है ये इस बार भी इसको रेजिस्टेंस की तरह फेस करे और फिर दोबारा से नीचे आ जाए। तो अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है और Nifty सत्रह सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर निकल जाता है तो नेक्स्ट टारगेट आपके लिए अठारह हज़ार सौ का बनता है, यानी सीधा सीधा चार सौ पाँच सौ पॉइंट का टारगेट आपके लिए खुल जाएगा। तो उस पर आपको ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। अब कल क्या हो सकता है इसको हम समझते हैं। तो कल के लिए हमारे पास जो क्यूज़ आ रहे हैं वो एक गैप अप ओपनिंग के आ रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे अगर आप समझोगे, देखो ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे समझा दी हैं जो कि पोजिशनल के हिसाब से है। यहाँ पे ये कोई इंट्राडे के हिसाब से कोई कुछ नहीं है, सिर्फ पोजिशनल के हिसाब से इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। अब हम इंट्राडे की बात करेंगे कि कल क्या हो सकता है, तो उसके लिए हम डाउ फ्यूचर पे चलते हैं सबसे पहले, ठीक है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ था डाउ में, अगर यहाँ पे मैं मेजर इंडेक्सेस में जाता हूँ तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि लास्ट सेशन में करीब डाउ जोन दो सौ चौहत्तर पॉइंट चढ़ के बंद हुआ था और नैस्डैक करीब 280 पॉइंट चढ़ के बंद हुआ था। यानी फेड के इंटरेस्ट रेट हाइक होने के बाद से नैस्डैक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आठ से नौ परसेंट जंप कर चुका है, ठीक है। और अगर मैं इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाता हूँ तो एस Nifty कहाँ की क्लोज हुआ है, सत्रह हज़ार चार सौ चौहत्तर पे क्लोज हुआ है, यानी करीब करीब एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे पॉइंट का गैप अप ओपनिंग के संकेत हमें मिल रहे हैं, जो कि हमारे ये नियर बाई रेजिस्टेंस के पास के हैं, ये इस लेवल के हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये बड़ा गैप अप होता है और किसी भी रीज़न से ये negative price action, let us suppose market ऊपर खुला, ऊपर खुलने के बाद नीचे आया, फिर मूव किया, फिर नीचे आया, फिर मूव, नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाता है, तो आपके लिए बहुत अच्छी सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा शॉर्टर टाइम फ्रेम में देखोगे, देखो मैं आपको शॉर्टर टाइम फ्रेम में लेके जाता हूँ, देखो ये 15 मिनट का चार्ट है, ठीक है, और यहाँ पे कंटिन्यूसली आपको क्या दिख रहे हैं, ये गैप्स दिख रहे हैं, ठीक है। और फिर क्या होगा, यहाँ पे एक और बड़ा गैप अप होगा, तो फिर ये इस गैप को फिल करने आ सकता है, ठीक है ना, ये, ये लेवल तक का। और अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो फिर जाहिर सी बात है ये नेक्स्ट लेवल इसके लिए सत्रह हज़ार एक सौ अस्सी है। और अगर ये लेवल भी ब्रेक होता है तो ये नेक्स्ट टारगेट सीधा सत्रह हज़ार है। तो मार्केट के पास अच्छे खासे गैप्स हैं जिनको ये फिल कर सकता है। मे बी अगर मैं एक्सपेक्ट करूं तो लास्ट सीरीज़ में ये गैप सारे फिल हो जाने चाहिए। तो मैं लास्ट सीरीज़ में नेगेटिव प्लान कर रहा हूँ, कुछ चीज़ें मैं थोड़ा सोच रहा हूँ कि नेगेटिव या तो पुट्स होल्ड करूँ या फिर फ्यूचर शॉर्ट करूँ, कॉल से हेज करूँ, ऐसा मैं कुछ प्लान करने की कोशिश कर रहा हूँ नेक्स्ट पर्टिकुलर सीरीज़ में। हो सकता है इस सीरीज़ में ना हो, इस सीरीज़ में एक दो दिन ये ऊपर ही होल्ड करे, बट नेक्स्ट सीरीज़ में मुझे एक्सपेक्टेशंस है कि Nifty एक बार सत्रह हज़ार आना चाहिए, क्योंकि ये वी शेप की रिकवरी है और वी शेप की रिकवरी थोड़ा सा सस्टेन कम करती है। अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो देखो ये आपको क्लियर पिक्चर दिखाई देगी। ये सब हटाता हूँ मैं, यहाँ पे आपको क्लियर पिक्चर दिखाई देगी। ये यहाँ से हम वन वे गिरे और फिर हम ये वन वे रिकवर हो गए, ठीक है ना। इसमें हमने कहीं पे भी एक, एक पर्टिकुलर जोन के अंदर कंसोलिडेशन नहीं किया है। यहाँ पे भी सीधा यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, अगले दिन फिर मूव, फिर हम नीचे चले गए, फिर हमने गैप अप ओपनिंग के साथ मूव कर दिया। तो एक ये वी शेप है, तो वी शेप का थोड़ा सा नीचे आके ये डब्लू बनना बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं बनेगा तो फिर ये मार्केट सस्टेन नहीं कर पाएगा, फिर और भी नीचे आ सकता है। तो मैं चाहता हूँ कि ये इस लेवल तक दोबारा आए और फिर रीटेस्ट करके दोबारा से मूव करे। अगर ऐसा होता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अदरवाइज़ हमारे स्टॉप लॉस रिस्ट्रिक्ट होते हैं, जो कि मार्केट में हम लॉस लेने के लिए तैयार हैं, जो भी हमें मिलेगा। तो सत्रह पाँच सौ एक बेस्ट लेवल होगा एक बार शॉर्ट करने के लिए, जो कि लास्ट मंथली सीरीज़ में मैं करने का प्लान करूँगा। तो ये सारे पॉइंट हैं जो मैंने आपको यहाँ पे समझा दिए हैं। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।